हेलो गाइस, तो इस वीडियो में हम DevC++ को इंस्टॉल करेंगे उसके लेटेस्ट वर्जन को। और यहाँ पर देख सकते हो अपनी विंडो पर, विंडो आपकी कोई सी भी हो, सेवन हो, टेन हो या इलेवन हो या एट हो, ठीक है, उस पर आप कर सकते हो। और यहाँ पर हम C++ का और सी के प्रोग्राम को रन करेंगे। इसमें देखेंगे क्या क्या है, यहाँ पर टूल्स बताऊंगा, ये सब कुछ क्या होता है, ठीक है, एग्जीक्यूट कितने तरीके से करते हैं, एरर कैसे यहाँ पर फाइंड करते हैं, सब कुछ यहाँ पर मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा, कैसे यहाँ पर फाइल क्रिएट करते हैं, तो सब कुछ देखेंगे इस वीडियो में। वीडियो को पूरा देखना, कोई भी आपको प्रॉब्लम्स नहीं आएगी, हंड्रेड परसेंट आप इसमें यूज़ कर सकते हो इसका। तो वीडियो को पूरा देखना। स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले इसे डाउनलोड करके इंस्टॉल करते हैं। सो गाइस, यहाँ पर आपको ब्राउजर ओपन करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है DevC++, ठीक है, एंटर कर देना है। और यहाँ पर आपको ये वाली सोर्स फोर्स को ओपन करना है, ठीक है, ध्यान रखना आपको सोर्स फोर्स को ओपन करना है, ठीक है। यहाँ पर आने के बाद आपको फाइल्स पर आना है, ठीक है, फाइल पर आओगे तो यहाँ पर आपको 5.1 दिखेगा, देखो 5.11 ये वाला करना है आपको, ठीक है। यहाँ ही से कर लोगे तो ये 5.1 नहीं होगा बल्कि 4.9 हो जाएगा, ठीक है, 4.999.2 बेटा वर्जन हो जाएगा, जो कि सही नहीं है, ठीक है। आपको ये करना है, ठीक है, आपको डाउनलोड लेटेस्ट वर्जन 5.11 करना है। इसमें क्या मिल जाता है हमें, इसमें कंपाइलर मिलता है हमें और कंपाइलर मिलता है हमें mingw compiler, ठीक है। यहाँ पर देखोगे तो mingw compiler मिल जाता है हमें कंपाइलर के लिए, और बाकी तो टेक्स्ट एडिटर होता ही है। इस पर आप क्लिक कर दोगे, जैसे क्लिक करोगे तो ये ऑटोमेटिकली डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, चार पाँच सेकंड बाद डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। सो यहाँ पर ये देखो होना स्टार्ट हो चुका है, मैंने कर लिया और इस तरीके से तो ये तकरीबन 48 एम बी का होता है। यहाँ पर मैंने इसे कर लिया तो मैं इसे कैंसिल कर देता हूँ, ठीक है। जैसे इसको इंस्टॉल करते हैं, ठीक है, जस्ट डाउनलोड पे चलते हैं और यहाँ पे इसे इंस्टॉल करते हैं। इसे इंग्लिश ही रहने देना है और ओके पे क्लिक कर देना है, ठीक है। इसे पढ़ लेना है आपको और इसे एग्री कर लेना है एंड इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। सो गाइज ये इसका कॉन्फ़िगरेशन है, इसे अगर आप चेंज करना चाहते हो ये आपका प्रोग्राम्स फाइल के अंदर देव सी पी पी नाम का एक फोल्डर जनरेट कर देगा, लेकिन अगर आप चेंज करना चाहते हो तो यहाँ से कर सकते हो, जहाँ पर आप चाहो वहाँ पर इसका कॉन्फ़िगरेशन जाकर रख सकते हो, वो कोई इशू नहीं होता, ठीक है। तो बाय डिफॉल्ट मैं तो इसे यही रहने दूंगा। और यहाँ पर जो स्पेस रिक्वायर करेगा थ्री फोर सिक्स करेगा, ठीक है, तीन सौ छियालीस एम बी। इंस्टॉल पे क्लिक कर देना, जैसे इंस्टॉल पे क्लिक करोगे तो ऑटोमेटिकली डाउनलोड होना, इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। ये कुछ टाइम लेगा, चार से पाँच मिनट ही लेगा, तो मैं वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। सो इंस्टॉल हो चुका है, आपको फिनिश पे क्लिक करना, जैसे ही फिनिश पे क्लिक करोगे तो लॉन्च भी हो जाएगा ऑटोमेटिकली, ठीक है। इसका आइकन भी आ जाएगा डेस्कटॉप पर आपके, तो लॉन्च होगा तो यहाँ पर ना आपको देखो यहाँ पर लैंग्वेज दिया तो इंग्लिश रहने देना, ठीक है। आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है और अब देखो यहाँ पर आप चेंजेस कर सकते हो कुछ। अगर आपने फोर पॉइंट नाइन करा होगा तो आपको ये वाला ऑप्शन नहीं मिलेगा, ठीक है। चेंजेस क्या कर सकते हो, आपको 5.1 ही करना, ठीक है। और मैं अगर आपको ये नहीं मिल पा रहा ना तो मैं आपको लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप डायरेक्ट वहाँ पर पहुँच सकते हो। यहाँ पर आप फ़ॉन्ट का साइज़ चेंज कर सकते हो, ठीक है, जो चाहो फ़ॉन्ट को रख सकते हो। यहाँ से आप कलर चेंज कर सकते हो, ठीक है, लाइक ट्विलाइट कर सकते हो इसका जो कलर है, ठीक है। बेसिकली जो कलर होता है वो ऑब्सीडियन से ही रहता है, ठीक है, ऑब्सीडियन, ठीक है, ये वाला बढ़िया रहता है, ये आंखों पे इफेक्ट भी नहीं डालता और रहता ही बढ़िया। आइकन चेंज कर सकते हो, जीनोम रख सकते हो या ब्लू रख सकते हो, और वैसे न्यू लुक वाले अच्छे लग रहे हैं, ठीक है। और नेक्स्ट पे क्लिक कर दोगे, ओके पे क्लिक कर दोगे, ये स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके का इसका दिखेगा यहाँ पर। अब मैं एक फ़ाइल क्रिएट कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ से आप फाइल क्रिएट कैसे करोगे, फाइल पे जाना है और न्यू फाइल कर देना, सोर्स फाइल कर देना, कंट्रोल। मैंने कुछ यहाँ पर हेलो वर्ल्ड के प्रोग्राम को, सी के हेलो वर्ल्ड के प्रोग्राम को मैंने यहाँ पर लिख दिया है, ठीक है। इसमें है क्या, इसमें इंक्लूड नाम का एक हमने जो हेडर फाइल है उसे इंक्लूड किया है और यहाँ पर एक मेन फंक्शन है, प्रिंट कर रहा है हेलो वर्ल्ड को, ठीक है। और इससे थोड़ा टेक्स्ट क्या छोटा दिख रहा है, इसको बड़ा करना है, तो बड़ा करने के लिए आपको टूल्स पर आना है और एडिटर ऑप्शंस पर आपको आना है, ठीक है। यहाँ पर आओगे तो आने के बाद जस्ट आपको यहाँ पर आना है फॉन्ट पर, ठीक है। अब फॉन्ट यहाँ पर ये टेन दिया है, मुझे इसे बढ़ाकर करना है, आ, मुझे आई थिंक फिफ्टीन या एटीन कर देना है, ठीक है। मैंने एटीन कर दिया और ओके पे मैं क्लिक कर दूंगा, ठीक है। तो ये देख सकते हो बड़ा हो चुका है। इसका आप ये यहाँ से कलर भी चेंज कर सकते हो, ये यहाँ से आप यहाँ पर आओगे टूल्स पर ना, एडिटर एनवायरनमेंट पर, तो यहाँ पर आप कलर भी चेंज कर सकते हो। फॉन्ट है, कलर है, ठीक है। ये आप सारी चीज़ें, बैकग्राउंड कलर, सब चीज़ें चेंज कर सकती हो यहाँ पर, जो आपकी मर्जी पड़े, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने फाइल लिख ली है, इसको अब मैं सेव करता हूँ, ठीक है। जस्ट मैंने इसको सेव करना है, सेव एज कर देंगे तो मैं डेस्कटॉप पर ही कर देता हूँ। कोई फोल्डर भी क्रिएट कर सकती हो, लाइक जैसे मैं कर देता हूँ यहाँ पर कर ही लेते हैं, ठीक है। फोल्डर में क्या होगा कि सही रहता है, वैसे आप यहाँ से फोल्डर क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे क्लिक कर दोगे और फोल्डर जस्ट फोल्डर ही क्रिएट हो रहा है, इसका रीनेम कर देंगे और रीनेम करके मैं रख दूंगा इसे C programming C and C plus plus programming, ठीक है। इससे होगा क्या कि आपके प्रोग्राम इधर उधर नहीं जाएंगे, ठीक है। आप डेस्कटॉप पे भी कर सकते हो। और इसे कर लेंगे इतना, ठीक है। और करने के बाद इंटर कर देंगे, इसको ओपन हो चुका है ये हमारा ओपन। यहाँ पर इसे प्रोग्राम को अब देखो यहाँ पर जो प्रोग्राम होगा ना, जैसे मैं कर दूंगा टेस्ट डॉट सी करना, आपको सी पी पी हटा देना, सिर्फ सी करना, ठीक है। यहाँ से भी आप सेलेक्ट कर सकते हो, देखो यहाँ से करोगे तो ऑटोमेटिकली सी आ जाएगा, ठीक है। ये सी की ही फाइल का एक्सटेंशन दे देगा, आपको डॉट सी ज़रूर करना है, ये इसकी एक्सटेंशन होती है। अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो इसके कंपाइलर को पता ही नहीं चलेगा कि ये सी का प्रोग्राम है। सेव कर देना, सेव हो चुका है। यहाँ से आप रन कर सकते हो, एग्जीक्यूट पाओगे, कंपाइल कर लोगे यहाँ पर, तो देख सकते हो यहाँ पर कंपाइल हो रहा है हमारा प्रोग्राम, कोई भी एरर नहीं है, वार्निंग नहीं है कोई भी, सारा कुछ सही है इसके अंदर, ठीक है। सो इसको एग्जीक्यूट कर देंगे, यहाँ पर आपको इसे रन कर देंगे, ठीक है। रन कर दोगे तो हेलो वर्ल्ड यहाँ पर देख सकते हो, इसका आउटपुट हमें यहाँ पर मिल रहा है। और इसमें एरर होती तो ये क्या करता है, देखो यहाँ पर कर देंगे और इसे मैं एग्जीक्यूट करता हूँ। पहले सेव करेंगे, ठीक है, सेव कर देंगे और एग्जीक्यूट कर देंगे, ठीक है। रन कंपाइल करेंगे तो मुझे एरर देगा, देखो एरर दे रहा है, कह रहा है कि आपकी एरर है, ठीक है, आईडी रिटर्न वन एरर। सो अगर मैं इसे रन भी करता तो भी मुझे ये एरर देता, ठीक है। तो ये कहता कि एरर, तो आपको वो एरर फिक्स करनी पड़ेगी, ठीक है। सो इसे इस तरीके से आप रन कर सकते हो, ठीक है। देखो यहाँ पर आप रन कर सकते हो।
अब बात करते हैं C++ के प्रोग्राम को कैसे रन करोगे। सो, आपको दूसरी फाइल बना लेनी है, न्यू करना है और सोर्स फाइल कर लेना है, ठीक है। और इसे यहाँ पर मैंने यहाँ पर कोड लिख दिया। देखो इसमें कर क्या रहा है, हम आई स्ट्रीम को इंक्लूड कर रहे हैं और यूजिंग नेम स्पेस स्टैंडर्ड का यूज़ कर रहा है, स्टैंडर्ड मतलब सी आउट के लिए। और यहाँ पर मैन फंक्शन है, मैन फंक्शन में हम हेलो व्यूवर्स को प्रिंट कर रहे हैं, जस्ट डिस्प्ले पे प्रिंट कर रहे हैं, रिटर्न जीरो कर रहे हैं क्योंकि कुछ भी रिटर्न नहीं कर रहे हैं। सो, अब देखो इसे यहाँ पर आपको सेव करना है, पहले सेव एस करना है, न्यू फाइल है हमारी तो सेव एस करना है। अब मैं इसका नाम क्या रखूँगा यहाँ पर, क्योंकि ये C++ की फाइल है तो मैं इसका रख देता हूँ एग्जाम्पल, कुछ भी रख सकते हो, लेकिन यहाँ तो लास्ट में करना आपको C P P। C P P क्या आपकी C++ की एक्सटेंशन। अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो इसके जो कंपाइलर से पता ही नहीं चलेगा ये सी, C++ का प्रोग्राम है, ठीक है। सी पी पी का आपको करना, सेव कर देना, पहले कंपाइल कर लोगे, ठीक है, और बाद में रन भी कर दोगे। जैसे आ, कोई भी एरर नहीं है, देख लिया हमने एरर नहीं है, रन कर दोगे तो हेलो व्यूवर्स देख सकते हो इसका आउटपुट आ रहा है। सो गाइज इस तरीके से आप इसका यूज़ कर सकते हो। काफ़ी इसमें टूल्स दिए हैं, काफ़ी कुछ इसमें दिया है, ठीक है। बहुत ही ईजी लगता है मुझे ये यूज़ करना, इसमें कुछ भी ऐसी प्रॉब्लम्स नहीं पड़ती एज अ बिगनर को, तो आप इसका यूज़ कर सकते हो। एंड अगर आपको कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो आप मुझे, ठीक है, इसको मैंने कर दिया, आप मुझे कमेंट कर सकते हो और मैं उन कमेंट का रिप्लाई ज़रूर दूंगा। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks watching guys.